तो हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे google assistant के कुछ ऐसे कमाल के फीचर्स के बारे में जिनको सुन के आपको यकीन नहीं होगा कि google assistant से ये सब भी किया जा सकता है। और ये फीचर्स आपके फ्रेंड सर्कल में भी आपको कूल बना देंगे। और इन सब फीचर्स के साथ साथ आपको ये भी बताएँगे कि कैसे आप google assistant को एनेबल कर सकते हो, जिससे कि आप ok google या फिर hey google बोलकर google assistant को एक्टिवेट कर पाओगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अगर आपको वीडियो पसंद आई। तो सबसे पहले अभी हम बात करते हैं activate Google Assistant with voice. तो इस फीचर को एनेबल करने के लिए आपको google assistant में वॉइस मैच करना होगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फोन में गूगल वाला ये ऐप मिलेगा, इसे आपको ओपन कर लेना है और फिर यहाँ से इस प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करके सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको google assistant वाले इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा hey Google and voice match का, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है और फिर यहाँ से hey google वाले इस ऑप्शन को एनेबल कर दीजिए। उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आपको I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और फिर यहाँ से इस मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके दोबारा से I agree पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, यहाँ पे आपको एक सेंटेंस लिखा हुआ मिलेगा जो कि आपको बोलना है और गूगल उसे रिकॉर्ड कर लेगा। तो चलो मैं अभी आपको एक बार बोल के दिखाता हूँ। Okay Google, what's the weather tomorrow. उसके बाद आपके पास तीन और ऐसे सेंटेंस आएंगे तो वो भी आपको ऐसे ही बोल देने हैं और उसके बाद यहाँ से फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और फिर यहाँ से आपको नोट नाउ पे क्लिक कर देना है और बस वॉइस मैच आपका कंप्लीट हो गया। अभी आप ok google या फिर hey google बोलकर google assistant को एक्टिवेट कर सकते हो। उसके बाद नंबर टू पे आता है google assistant लैंग्वेज। तो कुछ लोग होते हैं जिनको गूगल से इंग्लिश में बात करनी होती है, कुछ लोगों को हिंदी में बात करनी होती है और कुछ लोग होते हैं मेरे जैसे कमीने, उनको हिंदी और इंग्लिश दोनों में बात करनी है। पहले हम लोगों के लिए बड़ी दुविधा थी, लेकिन अभी एक फीचर आ चुका है जिसका यूज करके हम google assistant में एक साथ दो लैंग्वेज ऐड कर सकते हैं और फिर चाहे आप किसी भी भाषा में बात कीजिए google assistant अपने आप समझ लेगा। तो अभी google assistant में नई लैंग्वेज ऐड करने के लिए या फिर लैंग्वेज चेंज करने के लिए आपको दोबारा से इस वाले पेज पे वापस आ जाना है और फिर यहाँ पे बहुत नीचे जाने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लैंग्वेज का, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से लैंग्वेज ऐड करने के लिए आपको ऐड आ लैंग्वेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ से अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लीजिए जो भी आपको ऐड करनी है। और अगर इनमें से आपको कोई लैंग्वेज चेंज करनी है तो आपको दोबारा से इस लैंग्वेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर यहाँ से दूसरी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए और ये चेंज हो जाएगी। और नंबर थर्ड पे आता है google assistant वॉइस। और I am sure कि आप भी 99% लोगों की तरह इस गूगल आंटी की ही वॉइस यूज करते होगे। तो
ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार।
कुछ अलग करो और अलग करने के लिए आपको असिस्टेंट की वॉइस चेंज करनी होगी और इसके लिए दोबारा से इस वाले पेज पे आ जाइए और फिर यहाँ से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा असिस्टेंट वॉइस एंड साउंड्स का, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको जो भी वॉइस अच्छी लगे वो सिलेक्ट कर लो। और एक सीक्रेट की बात बताऊँ, इतनी सारी अलग अलग वॉइसेज के ऑप्शन आपको किसी फोन में नहीं मिलेंगे। तो क्या आपको जानना है कि इसे कैसे एनेबल करते हैं?
ए, बता बता।
भाई भाई भाई।
ओके ओके चलो बताता हूँ। तो google assistant में आप जो इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करते हो, वो इनमें से कोई इंग्लिश होनी चाहिए जो आपको अभी स्क्रीन पे दिखाई दे रही है। इनमें से अगर आप कोई भी इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करोगे तो आपके पास भी बहुत सारे असिस्टेंट वॉइस के ऑप्शन आ जाएंगे। और नंबर फोर पे आता है ऑटोमेशन फीचर। ये फीचर मैं आपको बताऊंगा नहीं, करके दिखाऊंगा। Okay Google, good night.
Turning do not disturb on.
तो मेरे गुड नाइट बोलते ही गूगल ने मेरे फ़ोन को साइलेंट पे लगा दिया, वाईफाई को बंद कर दिया और जिन जिन को मुझे गुड नाइट बोलना था उनको गूगल ने अपने आप मैसेज कर दिया। और उसके बाद मेरे से ये भी पूछा कि अलार्म कितने बजे का सेट करना है। तो ये वाला फाड़ू फीचर एनेबल करने के लिए आपको इस वाले पेज पे आ जाना है और उसके बाद यहाँ से नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रूटीन्स का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे रूटीन्स वाले सेक्शन में आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ से आपको बेड टाइम या फिर गुड मॉर्निंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टार्टर लिखा हुआ मिलता है कि जैसे ही आप वो स्टार्टर बोलोगे google assistant वो सारे काम कर देगा जो भी एक्शन आपने यहाँ पे ऐड कर रखे होंगे। तो यहाँ पे स्टार्टर अभी लिखा है गुड नाइट और कोई भी एक्शन ऐड करने के लिए यहाँ से आपको नीचे जाके ऐड एक्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे एक्शन मिल जाते हैं, तो इन सभी के बारे में तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा। तो अभी मैं आपको वो एक्शन बताता हूँ जो बिल्कुल मस्त वाले हैं और मेरे भी फेवरेट हैं। तो नंबर वन पे आता है सेट अलार्म वाला। तो यहाँ से आपको गेट इन्फो एंड रिमाइंडर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से नीचे स्क्रॉल करके ask what time the alarm should be ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करके आपको डन पे क्लिक कर देना है। अभी आपके गुड नाइट बोलते ही गूगल आपसे अलार्म के लिए पूछेगा और आपको बस टाइम बताना है, अलार्म अपने आप सेट हो जाएगा। उसके बाद अभी आपको कम्युनिकेट एंड अनाउंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर यहाँ से सेंड टेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। और अभी अगर आप चाहते हैं कि google assistant अपने आप आपके लिए किसी को मैसेज कर दे तो यहाँ पे आपको उस बंदे का नंबर डाल देना है। उसके बाद जो भी मैसेज आपको सेंड करना है वो यहाँ पे डाल दीजिए और उसके बाद डन पे क्लिक कर दीजिए। अभी आप जैसे ही गूगल को गुड नाइट बोलोगे वो अपने आप आपका मैसेज सेंड कर देगा। और उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए और अगर आप चाहते हैं कि जब आप गुड नाइट बोलो तो गूगल भी आपको रिप्लाई में कुछ बोले तो यहाँ से आपको मेक अनाउंसमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो भी आपको गूगल से बुलवाना हो वो यहाँ पे एंटर करके डन पे क्लिक कर दीजिए। और ये वाला जो फीचर है वो सिंगल लोगों के बहुत काम आ सकता है क्योंकि वो गूगल से बुलवा सकते हैं।
मेरे बाबू ने खाना खाया?
नहीं।
उसके बाद यहाँ से बैक आके नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है ट्राई एडिंग your own. तो अभी यहाँ पे आप अपना खुद का कोई भी एक्शन ऐड कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टर्न ऑफ वाईफाई, उसके बाद डन पे आपको क्लिक कर देना। तो मेरे गुड नाइट बोलते ही अभी गूगल अपने आप मेरे फोन के वाईफाई को बंद कर देगा और ऐसे ही आप यहाँ पे कोई भी एक्शन ऐड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है और इस सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ये सब चीज़ें सेव कर देनी है। फीचर नंबर फाइव, निक नेम। तो अगर आप चाहते हो कि गूगल से जब भी आप बात करो तो गूगल आपको आपके नाम से बुलाए, जैसे कि तो ये सेट करने के लिए आपको दोबारा से इस फर्स्ट वाले पेज पे आ जाना है और उसके बाद यहाँ से नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा निकनेम का, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है।
Your name is Nikhil.
उसके बाद यहाँ से एडिट पे क्लिक करके अपना नाम एंटर करके ओके कर दीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको प्ले पे क्लिक करके चेक कर लेना है कि ये आपके नाम को अच्छे से बोल पा रही है या फिर नहीं। और अगर ये अच्छे से नहीं बोल पा रही है तो यहाँ से आपको रिकॉर्ड your own पे क्लिक करके अपना नाम खुद से यहाँ पे रिकॉर्ड कर देना है और अभी गूगल आपके नाम को अच्छे से प्रोनाउंस कर पाएगी। फीचर नंबर सिक्स, शॉर्टकट। और ये वाला फीचर कुछ इस तरह से काम करता है। ओके गूगल, मेरा टाइम खराब करो।
ये लो शॉर्ट्स ओपन कर दिए। गूगल को भी पता है कि हम यहाँ पे और रील्स पे टाइम वेस्ट करते हैं। मजाक से हटके दोस्तों, इस वाले फीचर को एनेबल करने के लिए आपको हमारे इस प्यारे से पेज पे आ जाना है, जिस पे हम बार बार आते रहते हैं। और यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा शॉर्टकट्स का, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको सारे ऐप्स मिल जाएंगे आपके फोन के, तो जिस भी ऐप का आपको शॉर्टकट ऐड करना हो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद उस ऐप के जो भी शॉर्टकट अवेलेबल होंगे वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और अभी आपको जो भी शॉर्टकट यहाँ से ऐड करना हो उसके सामने वाले प्लस के आइकन पे क्लिक कर दीजिए और फिर यहाँ से ऊपर कहीं भी क्लिक कर दीजिए। उसके बाद ये शॉर्टकट आपका ऐड हो जाएगा। और अगर आप चाहो तो यहाँ से एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप ये भी एडिट कर सकते हो कि आप क्या बोलोगे। जैसे कि अभी अगर मुझे यूट्यूब शॉर्ट्स ओपन करवाने होंगे तो मुझे बोलना होगा शॉर्ट, लेकिन अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मेरा टाइम खराब करो, तो जैसे ही मैं ये बोलूंगा google assistant YouTube शॉर्ट्स को ओपन कर देगा। और यहाँ पे अपना स्टार्टर लिखने के बाद आपको डन पे भी क्लिक कर देना है और बस आपका ये शॉर्टकट ऐड हो जाएगा। और इसी तरह से आप बाकी ऐप्स के लिए भी बहुत सारे शॉर्टकट ऐड कर सकते हो, जैसे कि व्हाट्सएप के हो गए, स्नैपचैट हो गया, फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, और I think अभी बहुत कुछ हो गया। तो चलिए फ्रेंड्स, यही था फिलहाल के इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अगर वीडियो से आपकी कोई भी हेल्प हुई हो। तो चलिए भाई लोग, मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।